आपने साबुदाने से बनी कई रेसिपी वरत में खाई होंगी लेकिन आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ वो थोड़ी डिफरेंट है और यह रेसिपी खाने में भी बहुत ज़दा स्वाधिस्ट है और बनाने में आसान और सबसे खास बात यह है कि बहुत खांब बनकर तयार हो जाती है अगर आपको वरत में कम खाना फसंद है तो रेसिपी आपके लिए बैस्ट है तोचलिए देख लिए आपके लिए प्रवंौं mówर्ण ब्राउन झाने लगे तो तब ही हमें इसकी स्प्लम और चलकतने लगे तो आप समझ जए कि आपकी जो मोंफली है वो अच्छी तरह से भुन चुकी है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हलके स्पोर्ट भी आ गए और इसका जो छिलका है वो भी चटकने लगा है तो मैंने गैस की फ्लेम को आफ कर दी है और पीनिट्स को ठंडा कर लेंगे तो जब तक पीनिट्स ठंडा हो रहे है यहाँ दूसरी साइट मैंने एक कप साबुदाना लिया है जिसे मैंने दो गंटे के लिए सोक करने रखा था और आप देख सकते हैं दो गंटे में ही अच्छी तरह से सोक हो गए है साबुदाना जो है फूल गया है और उंगली से प्रेस करने पर देखें बहुत आराम से यह प्रेस हो जा रहा है तो अब हमें क्या करना है हमें इसका पेस्ट बनाना है तो उसके लिए हम इसे मिक्सर जार में डाल देंगे यहाँ पर चोटा बड़ा किसी भी तरह का साबुदाना ले सकते हैं साबुदाने को सोक करने से पहले इसे दो तिन बार अच्छी तरह से धोलें ताकि इसका जितना भी स्टार्च है वो निकल जाए यहाँ पर एक कप पानी लिया है जिसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी अट करेंगे और इसको पीस करेंगे तो यह मैंने पीस लिया है ज़्यादा पानी की जरुद इसमें नहीं पड़ी है आप देख सकते हैं इस तरह की कंसिस्टेंसी इसमें हमें चाहिए तो इससे दूसरे बरतन में हम निकाल लेंगे और कुछ देर इससे साइड रखेंगे यहाँ पर जो पीनेट्स हमने भून कर रखे हुए थे उन्हें हम पीस लेंगे तो छोटे जार में मैंने इन्हें डाल लिया है और इसका पाउडर बना लिया है पीस कर अब यह पीनेट्स के पाउडर को भी हम साइड में रखेंगे और एक बोल लेंगे जिसमें थोड़ा पानी डाल लेंगे पहले और यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज का आलू लिया है और इस पानी में हमने इस आलू को ग्रेट करना है ताकि यह काला ना पड़े और जो मैंने यह आलू लिया है यह कच्चा है तो इस रेसिपी में हमें कच्चा आलू ही लेना है तो यहाँ पर मैंने पूरे आलू को अच्छी तरह से कद्दूकस कर लिया है और यह आलू को हमने बारिक ही कद्दूकस करना है उसके बाद इन आलू के लच्छो को दो तीन बार अच्छी तरह से दोलेंगे और इसमें से आलू के लच्छो को निकाल कर जो हमने साबू दाने का पेस्ट बनाये था उसमें हम इसे एड़ कर देंगे और ये आलू के लच्छी डालने के बाद पीनिट्स का जो पावडर बना तुक पलते हमें पारी कटा हुआ नहीं करेंगे असे को चमच कघा करेंगे उसके बाद थेम पाउडर और इसे करेंगे और पर ओंते हैं मुच को चमच चमची रिछ जवी पाउडर को दिटों प्रुशन स्किपकर इसात कर दें अब इन सारी चीजे को हम mix कर लेंगे और इस बैटर को डोसे के बैटर की तरह ही बनाएंगे अब यहाँ पर जो बैटर है यह थोड़ा गाड़ा है तो जिस mixer में हमने साबुदाने को पीसा था उसमें थोड़ा सा पानी डाल कर और हम इसे ऐस तरह से इसमें एड़ कर देंगे तो जादा नहीं डाले पानी थोड़ा सा ही डाले पहले और फिर इसे mix कर लें और अगर आपको लगे यह अभी भी गाड़ा है तो थोड़ा पानी इसमें और एड़ कर लें और इस तरह की consistency इसकी बना लें यहाँ पर आप देख सकते हैं साबुदाने का यह बैटर बनकर हमारा तयार है और इसमें लगबग एक कप पानी मेरा पूरा लग चुका है और जो यह बैटर है ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा गाड़ा तो चलिए आप आगे इसकी recipe बना लेते हैं अब यहाँ पर गैस पर मैंने पैन चड़ा दिया है और इसमें एक चुटा चमश ओयल डाल कर इसे ब्रस से इस तरह से फैला लेंगे और यहाँ पर तेल की जगे इसमें आप घी का इस्तमाल भी कर सकते हैं और उसके बाद आज को बिल्कुल हम धीमी कर देंगे और एक चमश भर की बैटर को लेंगे और इस तरह से फैला देंगे आप चाहो तो इसे नॉर्मल तवे पर भी बना सकते हैं लेकिन जब हम तवे पर कोई चीज बनाते हैं तो उसमें ओयल का ज़्यादा अस्तमाल होता है और बैटर को पैन में अच्छी तरह से फैलाने के बाद हम इसे कवर करके पकाएंगे तो इसे कवर करने के बाद 5-6 मिनट के लिए हम इसे कुक करेंगे और पूरे 5 मिनट के बाद हम कवर हटाएंगे और आपको पता चल जाएगा इसे देखकर कि जो नीचे की लेयर है वो थोड़ी क्रिस्पी हो चुकी है तो हम एक स्पैचुला से इसे इस तरह से पलट लेंगे तो आप देख सकते हैं पलटने के बाद एकदम परफेक्ट लिए एक साइट से कुक हो चुका है बहुत अच्छा कलर भी आया है और जिससे लग रहा है कि एकदम क्रिस्पी बना है तो अब इसे थोड़ा सा हलका प्रेस कर लें स्पैचुला से और दूसरे साइट से भी कवर करके इसे हम पका लेंगे पाँच मिनिट के लिए अगर आप थोड़ा ओयल डालना चाहते हैं तो एक साइट से किनारे किनारे पे ओयल डाल लें तो चलिए दूसरे साइट से भी इसे पाँच मिनिट तक पकने देते हैं और 5 मिनिट बाद ये दूसरी साइट से भी एकदम अच्छी तरह से परफेक्टली कुक हो चुका है तो इसे भी यहाँ पर हम पलट लेंगे आप देख सकते हैं बहुत आसानी से ये रेसिपी बनकर तयार हो जाती है चाहे आप वरत में खाएं चाहे आपका वरत ना हो तब भ साइट से मैं आपको दूसरी साइट से भी दिखाती हूँ ये देखिए ब्राउन स्पोर्ट में आ गए हैं और ये खाने में भी एकदम क्रिस्पी मज़ेदार बहुत ही डिलीशेस रेसिपी है वरत के लिए बनाई जानी वाली ये आसान सी रेसिपी आप जरूर ट्राय करे और ज़रूरी नहीं कि इसे वरत में ही बना कर खाएं अपने मौर्निंग ब्रिकफास्ट को भी इंजॉय कर सकते हैं इसे बना कर चाय के साथ या फिर चटनी के साथ सर्व करें तो दोस्तों रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेर करना बिल्कुल ना भोलें और जो भी मेरे चैनल पे नए हैं जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो और ऐसी ही रेसिपी इस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें